Hello everyone, welcome to Unacademy MPPSC Vijaypath channel. मैं अमित शुक्ला आप सभी के सामने उपस्थित हूं एक बहुत ही बड़ा अपडेशन लेकर और बहुत ही बड़ी इंपॉर्टेंट बात लेकर, जो आप सभी mppsc जो सिविल सर्विसेज वाले हैं उन सभी के लिए महत्वपूर्ण है जानना और समझना, क्योंकि इनको पढ़कर बहुत सारे लोगों को हो सकता है समझ में ना आए, तो एक आसान भाषा में आपके लिए मैं सामने लेकर आया हूं जो आपके लिए महत्वपूर्ण रहेगा। दो से तीन मिनट का वीडियो है, लेकिन ये आपके सभी कंफ्यूजन को क्लियर ज़रूर कर देगा। तो बहुत ही आसान भाषा में हम इसको रखने वाले हैं। ये कल की बात है, 20 दिसंबर 2021 की, है ना। कब की बात है ये? ये 20 दिसंबर 2021 की बात है। यहाँ पर क्या किया गया है, यहाँ पर कुछ संशोधन किए गए हैं सामान्य प्रशासन विभाग द्वारा, ठीक है, सामान्य प्रशासन विभाग द्वारा। अब क्या है ये, क्यों है ये, ये सभी बातों पर अगर हम चर्चा करें तो देखिए, पहले क्या होता था, 2015 में एक संशोधन किया गया था, तो 2015 का जो संशोधन था उसको रिवर्ट कर दिया। रिवर्ट करने का मतलब यहाँ पर क्या है कि उसको पलट दिया गया है, जैसे पहले व्यवस्था थी उसी द्वारा, उसी के हिसाब से इसको व्यवस्था कर दी गई है। जैसे पहले क्या होता था कि पहले जनरल की सीट होती थी, ठीक है, फिर ओबीसी, फिर एसटी एससी, इस तरह की सीटें होती थी। लेकिन 2015 के बाद संशोधन से क्या हुआ कि जो जनरल कैटेगरी में रहते थे वही इस पर आरक्षित, मतलब एक, एक, एक कैप लगा दी गई थी कि उन्हीं के लिए वो आरक्षित रहेगी, इस हिसाब से ये सभी बातें होती थी। लेकिन इसको रिवर्ट करने के बाद क्या कर दिया गया है, यहाँ पर पांच तरह के कट ऑफ बन सकते हैं या पांच तरह के कट ऑफ बनेंगे। कितने तरह के? पांच तरह के कट ऑफ बनेंगे। कैसे, तो वो सभी को देखते हैं। हालांकि इससे जो है कट ऑफ में कमी आने की संभावना रहने वाली है। तो देखिए क्या हुआ है कि भारत के संविधान अनुच्छेद 309 के परंतुक द्वारा जो भी शक्तियां प्राप्त होती है मध्य प्रदेश के राज्यपाल को होती है, इसके द्वारा 2015 में संशोधन किए गए हैं। जैसा मैंने आपको बताया 2015 में जो हुआ था उसमें संशोधन कर दिए गए हैं, मतलब उसको पलट दिया गया है। पहली बात तो यहां पर अगर मैं बोलता हूं शिथिलीकरण, यहां पर शिथिलीकरण का मतलब क्या है? यहां पर शिथिलीकरण का मतलब है रिलैक्सेशन, या फिर आप बोल सकते हो थोड़ा सा लचीलापन, मतलब आसान कर दिया गया है। यहां पर दो बातें हैं, एक तो यहां पर कुछ छूट की बात है कि छूट अगर मिलती है तो कौन सी छूट में कौन से व्यक्ति को शामिल कर लिया जाएगा और कौन से व्यक्ति को किस प्रकार की छूट में शामिल नहीं किया जाएगा। यहां पर पहली बात बोली गई है कि जो भी ऐसे आवेदक है, है ना, जो भी ऐसे आव-, आवेदक है, कौन, जिन्होंने यात्रा व्यय की बात करी है, जैसे यात्रा व्यय मिलता है ना, भत्ता मिलता है, उनको छोड़कर, है ना, उनको छोड़कर आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थी द्वारा किसी पद विशेष के लिए विभाग के भर्ती नियमों में अन्य छूट प्राप्त की गई हो। मतलब कि ये शिथिलीकरण, ये जो रिलैक्सेशन है, ये ऐसे आरक्षित वर्गों को भी मिल पाएगा अगर उन्होंने केवल यात्रा व्यय की, अ, छूट प्राप्त की हो।
अब किनको नहीं मिल पाएगा, तो भाई साहब ऐसे अनारक ऐसे आरक्षित वर्ग जैसे अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़े वर्ग एवं ईडब्ल्यूएस के ऐसे अभ्यर्थी जिन्होंने इस शिथिलीकरण का भाग नहीं, भाग नहीं लिया है, अगर अनारक्षित, क्योंकि देखो साफ लिखा है अनारक्षित वर्ग में अनारक्षित, आरक्षित, एससी, एसटी, ओबीसी, पिछड़े वर्ग के ऐसे अभ्यर्थी भी शामिल है जिन्होंने शिथिलीकरण का लाभ नहीं लिया है। यहां पर मतलब क्या है, पहली बात तो दो प्रकार की छूट आप बोल सकते हो, एक तो यात्रा व्यय है ना, जो भी आने जाने का खर्चा होता है तो वो एक छूट है, वो इसमें शामिल नहीं है, वो ऐसे व्यक्ति जो है इसका भाग, छूट का प्राप्त भाग लाभ ले पाएंगे। लेकिन अगर छूट में कौन सी नहीं मानी जाएगी जिसमें ये भाग लाभ नहीं ले पाएंगे, तो वो है उम्र वाली। जैसे उम्र की रिलैक्सेशन होती है ना, तीन साल दो साल, इस तरह का अगर आपने लाभ लिया है तो वो आप शिथिलीकरण में इसका लाभ नहीं ले पाएंगे। तो पहली बात तो यहां पर रिलैक्सेशन की आप ये समझ लीजिए। दूसरी बात यहां पर सबसे महत्वपूर्ण यह है कि अभी तक पंद्रह प्रतिशत प्रीलिम्स के जो है कैंडिडेट्स उनको शामिल किया जाता था मुख्य परीक्षा में, लेकिन यहां पर साफ बोल दिया गया है कि अब जो है बीस गुना मतलब पांच प्रतिशत और ज्यादा शामिल किए जाएंगे मेंस की एग्जाम के लिए। तो एक सबसे बड़ा फायदा यहां पर हो जाएगा प्रवर्गवार, प्रवर्गवार मतलब कैटेगरी के अनुसार है ना, जो भी होंगे तो प्रारंभिक परीक्षा के बीस प्रतिशत मुख्य परीक्षा में शामिल होने वाले हैं। ठीक है, बात करते हैं आगे। सर्वप्रथम क्या होगा, सबसे पहले किया यह जाएगा कि सबसे पहले अनारक्षित वर्ग का कट ऑफ निर्धारित किया जाएगा, उसके बाद आरक्षित वर्ग जैसे एसटी, एससी, ओबीसी और इन सभी का जो है आ, कट ऑफ होगा। लेकिन यहां पर बोला है कि ऐसे अभ्यर्थी जो अनारक्षित वर्ग आ, के निर्धारित कट ऑफ से अधिक या बराबर अंक प्राप्त करते हैं, तो भाई साहब यहां पर एक पॉइंट समझ लो आप। पहली बात तो भाई साहब सबसे पहले अनारक्षित वर्ग जनरल कैटेगरी का या अनरिजर्व्ड का होगा, ठीक है, कट ऑफ बनेगा। उसके बाद आरक्षित वर्ग जैसे एसटी, एससी, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के ऐसे अभ्यर्थी जो अनारक्षित वर्ग जिसमें एसटी, एससी, अन्य पिछड़े वर्ग या ओबीसी के निर्धारित कट ऑफ से अधिक या बराबर अंक प्राप्त किए होने चाहिए और एवं जिन्होंने समय समय पर किसी तरह का शिथिलीकरण का लाभ लिया हो को सूची से पृथक कर संबंधित वर्ग में शामिल किया जाएगा। तो यहां पर मैंने आपको क्या बोला था, यहां पर जो शिथिलीकरण है तो वो शिथिलीकरण कौन सा है, यात्रा व्यय को अगर लिया है तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर उम्र और ये सब की बात करी है तो फिर भाई साहब वो अलग से वर्ग में इनको शामिल करके कट ऑफ बनाया जाएगा। आगे की बात करें तो द्वितीय चरण में अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, ओबीसी और आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए वर्गवार कट ऑफ निर्धारित किया जाएगा। फिर महिलाओं एवं भूतपूर्व सैनिकों के लिए यहां पर क्या हो जाएगा, सभी वर्गों में आरक्षण का लाभ दिया जाएगा, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें दिव्यांगजन श्रेणी की भी बात यहां पर हो जाएगी, ठीक है। और फिर अगर हम बात करें यहाँ पर तो अब ये देखो समस्त पांच सूचियां लगभग लगभग कितने कट ऑफ यहां पर बनेंगे, लगभग लगभग पांच कट ऑफ यहां पर या पांच सूची बनेगी यहां पर, तो वो हिसाब से कट ऑफ ही हुआ। तो मुख्य परीक्षा हेतु पात्र अभ्यर्थियों की संयुक्त सूची बनाई जाएगी तथा अनुक्रमांकवार परीक्षा परिणाम घोषित कर दिया जाएगा। फिर यहां पर अगली बात यह बोली गई है कि मुख्य परीक्षा में प्राप्त अंकों के आधार पर यहां पर तीन गुना जो सूची बने, तीन गुना जो संख्या होगी वो साक्षात्कार या इंटरव्यू के लिए शामिल कर लिए जाएंगे। ठीक है, तो यहां पर वही बात हो जाएगी कि जो S C S T O B C है तो प्राप्त अंकों के बराबर या उससे ज्यादा होना चाहिए, तो वो एलिजिबल घोषित कर दिए जाएंगे। ठीक है, फिर यहां पर भी वही हो जाएगा कि सबसे पहले आरंभ, आर-, अनारक्षित वालों की, अ, लिस्ट बनाई जाएगी, कट ऑफ बनाया जाएगा, फिर S C S T O B C, महिलाएं और दिव्यांग श्रेणी, और ये सभी इस तरीके से काम यहां पर किया जाएगा। तो यही एक महत्वपूर्ण बात यहां पर निकल कर आती है, क्योंकि जैसा प्रीलिम्स में लिया गया है वैसा ही वैसा मेंस के लिए कर दिया है, बस वहां पर पंद्रह से बीस प्रतिशत है, यहां पर तीन था तो तीन ही लिया गया है, और समस्त यहां पर भी पांच सूची बना दी जाएगी। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर साक्षात्कार के बाद की बात हो गई है, तो प्राप्त कुल अंकों के आधार पर गुणानुक्रम अनुसार तैयार किया जाएगा और समान अंक प्राप्त करने वाले अभ्यर्थियों में जो प्रवीणता सूची होगी है ना, उसके आधार पर यहाँ पर काम किया जाएगा। ठीक है, और ये भी वही चीजें हैं वापस से सूची वाली। तो यहाँ पर बातें तो एक जैसी बोली गई है, बस शुरुआत में मेंस के लिए बोली गई, प्रीलिम्स के लिए बोली गई है, फिर मेंस के लिए बोली गई है और फिर इंटरव्यू के लिए बोली गई है। तो यहाँ पर आप इसको अगर ज्यादा ना भी समझो तो तीन प्रकार से समझ लो। पहली बात तो ये कि यहां से कट ऑफ कम होने की संभावना हो सकती है, पहली बात। दूसरी बात, यहां पर बीस प्रतिशत कम, अ, जो है प्रीलिम्स में कैंडिडेट्स आए जाएंगे। उसके बाद यहां पर पांच प्रकार का कट ऑफ बनेगा, है ना, पांच प्रकार की सूची मतलब पांच प्रकार के कट ऑफ बनेंगे। और ये दो हज़ार पंद्रह में संशोधन किया है तो उसी को रिवर्ट करके जैसा पहले था वैसा ही कर दिया गया है, ताकि ये जो बीच में केसेस और ये सभी दिक्कत दे रहे हैं तो उसको पटरी पर लेकर आया जा सके और सही मायने में सही समय पर इनको क्या है घोषित कर दिया जाए। तो यही मुख्य बात है। तो आपको यहां पर केवल और केवल इंफॉर्मेशन देखने, जहां पर चीजें बताई जाती है वो देखने, अगर आप ऐसे देखने आओगे तो इनसे तो पेपर नहीं बनेगा, पेपर नहीं निकलेगा, चाहे पचास नंबर का कट ऑफ चले जाए, चाहे सत्तर नंबर का, चाहे अस्सी नंबर का। बहुत सिंपल सी बात है, बच्चे उन आते हैं कहां पर, बच्चे उन आते हैं जहां पर नोटिफिकेशन देखा हो, जहां पर नोटिफिकेशन के बारे में बताया गया हो, जहां पर स्ट्रेटेजी बताई गई हो, वहां पर आ जाते हैं, और बाकी पढ़ाते टाइम तो आते नहीं है। तो ऐसे करने से तो कुछ होना जाना है नहीं। बाकी तो आप सभी समझदार है। जय हिंद, जय भारत, जय Mahakal। Thank you so much.